इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे FINEOTEX CHEMICAL Ltd के बारे में, जिसको हम इन शॉर्ट FCL के नाम से जानते हैं। कंपनी ने अपने क्वार्टर वन के नंबर्स को पब्लिश कर दिया। तो पहले देखते हैं बीओडी का आउटकम क्या देखने को मिल रहा है। तो कंपनी ने सिर्फ और सिर्फ क्वार्टर वन को लेकर अनाउंसमेंट करी है, उसके अलावा ट्वेंटी फर्स्ट एजीएम के बारे में, उसके बाद रिकमेंडेशन देखने को मिल रही है। तो डिविडेंड बोनस स्प्लिट से रिलेटेड हमें कोई खबर देखने को नहीं मिली। तो चलिए देखते हैं FCL के इस बार के कंसोलिडेटेड नंबर्स कैसे रहे। सारे फिगर लैक्स में इन करोड़ में बात करेंगे। क्वार्टर वन की अर्निंग से फोर की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर वन का डेटा आपको थर्ड कॉलम में देखने को मिलेगा। तो सीधा बात करते हैं टोटल इनकम की, जो कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस और अदर इनकम दोनों को ऐड करके आता है। तो लास्ट ईयर क्वार्टर वन में जो कंपनी का रेवेन्यू था वो आपको क्वार्टर वन इधर देखने को मिलेगा, क्वार्टर फोर की अर्निंग से, देन फर्स्ट कॉलम में क्वार्टर वन इस बार का है। तो टोटल इनकम कंपनी की 135 करोड़ से 146 पे आ गई, क्वार्टरली 157 से 146 पे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो इनकम कंपनी की डाउन है, बट ईयरली बेसिस पे एक ठीक ठाक ग्रोथ आपको 11 करोड़ के करीबन की देखने को मिलेगी। देन एक्सपेंसेस की अगर बात करें खर्चों की, तो कंपनी की ईयरली इनकम बढ़ी तो एक्सपेंसेस भी 102 से 109 पे आ गए। क्वार्टरली इनकम कम है तो एक्सपेंसेस भी 117 से 109 पे आ गए। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना हुआ। तो लास्ट ईयर क्वार्टर वन में 26 करोड़ का प्रॉफिट था, वो इस बार 29 पे आ गया, और क्वार्टर फोर में 30 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार 29 पे आ गए। तो जिस तरीके से इनकम कम है तो कंपनी के क्वार्टरली प्रॉफिट भी बहुत ही नॉमिनल से डिप होते हुए देखने को मिल रहा है और साल दर साल एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। और मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो किसी भी ब्रोकर का इस कंपनी के ऊपर एस्टिमेट अवेलेबल नहीं था, ना ही आपको कहीं देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से हम इस वीडियो में डिस्कस नहीं कर रहे हैं। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में ईयरली प्रॉफिट बढ़े तो ईपीएस भी 2.32 से 2.56 पे आ गया, क्वार्टरली प्रॉफिट कम है तो 2.72 से 2.56 पे आ गया। तो ओवरऑल जो पूरे ईयरली परफॉर्मेंस है क्वार्टर वन से क्वार्टर वन की काफ़ी अच्छी है, तो मोस्ट प्रोबेबली एक पॉजिटिव रिएक्शन हो सकता है मार्केट का इस बेसिस पे। तो आपके पास कितने शेयर्स हैं FCL के, कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। और कुछ की हाईलाइट्स की अगर बात करें तो देख सकते हैं आप ईयरली बेसिस पे पैट कंपनी के करीबन ग्रोथ आपको 12% के करीबन की देखने को मिल रही है। और ऑपरेशनल एबिटा की बात करें तो वहाँ पे भी आपको 11.89% की अपसाइड देखने को मिल रही है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो ओवरऑल ईयरली नंबर्स अच्छे हैं, तो मार्केट का पॉजिटिव रिएक्शन हो सकता है बिल्कुल। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।